हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। Archana kitchen ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज मैं आप लोगों को कूकर में अंडे बॉयल करने का एकदम आसान तरीका बताऊंगी कि कूकर में हम लोग अंडे कैसे बॉयल कर सकते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा, देखिएगा कि मेरे अंडे कितने मतलब सही निकलते हैं और कितने फूटते हैं। तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा। तो यहाँ पर हम देखिए कूकर लिए हैं। कूकर मेरा एल्युमिनियम का है, तो एल्युमिनियम का जब कूकर लें तो उसमें थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर दें। इससे क्या होगा ना कि आपके कूकर काले नहीं पड़ेंगे और स्टील का कूकर है तो ग्रीस करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इससे बहुत ईजिली हमारे कूकर साफ़ हो जाते हैं। अक्सर आप लोग देखे होंगे कि बर्तन, अब एल्युमिनियम के बर्तन में अगर egg वगैरह बॉयल करिए तो काले पड़ जाते हैं ना, तो वैसे ही कूकर में भी हो जाएगा। तो क्या करना है कि थोड़ा सा आप ग्रीस कर लीजिएगा, इससे आपके कूकर एकदम आसानी से साफ़ हो जाएंगे। और फिर आप एक एक करके जितने भी आपको अंडे डालने होंगे, मैं यहाँ छः अंडे का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मुझे छः की ज़रूरत है। आप भी कूकर में जितने भी अंडे आपके अट जाएँ उतने अंडे डाल सकते हैं। आप दो दर्जन भी अंडे डाल डाल सकते हैं। तो और टाइम उतना ही लगेगा जितना कि छः अंडे बॉयल करने में लगेंगे, उतना ही टाइम आपके दो दर्जन अंडे डालेंगे तो भी लगेंगे। तो यहाँ पर हम अंडे डाल दिए हैं और अभी आपको इसके ऊपर तक पानी डाल देना है कि अंडे आपके अच्छे से डूब जाए पानी में। फिर इसमें थोड़ा सा आप नमक डाल दीजिएगा। नमक डालने से अंडों का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और फिर जैसे कि आप दाल चावल बनाते हैं उसी तरह से कूकर में आप ढक्कन लगा दीजिएगा, गैस्ट्रिक वगैरह सीटी वगैरह के साथ लगाना है। फिर हम क्या करेंगे फ्रेंड कि जब हम गैस पर इसे हम चढ़ाएंगे ना तो हमें आंच को तेज़ रखना है। और आंच को तेज़ रखिएगा, वहीं खड़े रहिएगा आप। जब आपके कूकर में प्रेशर बनने लगे तो आपको आंच को एकदम धीरे कर देना है, जिससे कि आ, मतलब आ, पाँच मिनट कम से कम आपके लग जाएंगे कूकर, मतलब सॉरी अंडे बॉयल करने में। तो एकदम कम कर दीजिएगा, पाँच मिनट में आपकी एक सीटी आ जाएगी। तो आपको एक सीटी का ही वेट करना है। और जब एक सीटी लग जाए, देखिए एक सीटी पाँच मिनट में लग गया है। और फिर उसके बाद आपको गैस को बंद कर देना है और कूकर को ठंडा होने देना है। तो मतलब गैस को अपने से रिलीज़ होने देना है। तो देखिए गैस एकदम मेरा निकल गया है और अंडे देख लीजिए आप, एक भी अंडे मेरे क्रैक नहीं, मतलब फटे नहीं हैं, फूटे नहीं हैं। और जैसे अंडे क्रैक होते हैं तो पता चल जाता है ना कि हाँ हमारे अंडे बॉयल हो गए हैं। तो बस देखिए थोड़ा थोड़ा सा अंडे क्रैक हुए हैं, जिससे कि हमारे अंडे बॉयल हो गए हैं। तो अभी मुझे जल्दी है, सब्ज़ी बनानी है इसकी। तो मैं क्या करूँगी कि इसे ठंडे पानी में डाल दे रही हूँ और अगर आपके पास टाइम है तो आप छोड़ दीजिएगा, ऐसे ठंडा हो जाएगा और फिर आप अंडों को छील लीजिएगा। तो अभी मैं एक पेपर वगैरह कुछ ले लेती हूँ जिससे कि हमारा जो स्लैब है वो गंदा ना हो और इजीली हमारा कम टाइम में स्लैब भी साफ़ हो जाए। तो मैं ऐसे ही करती हूँ। पेपर वगैरह पे आप आप अंडों को छील लीजिए, फिर लपेट करके फेंक दीजिएगा। तो आप देखिए कितने अच्छे से हमारे अंडे एकदम कूकर में बॉयल हो गए हैं, ना तो एक भी फटे हैं, ना फूटे हैं, ना मतलब कि बाहर आए हैं। और हम लोग भगोने वगैरह में मतलब अंडे जब बॉयल करते हैं तो आप देखते होंगे कि एक आध तो फूट ही जाते हैं। तो बस इसी तरह से आप पाँच मिनट लगे आपके अंडे बॉयल होने में, तो पाँच मिनट में आप दो दर्जन भी अंडे बॉयल कर सकते हैं। कूकर जितना भरा रहेगा टाइम उतना ही लगेगा। तो चलिए मेरे सारे ही अंडे आप देख रहे हैं कितने अच्छे से छिल जा रहे हैं। छिलने में भी कोई भी परेशानी नहीं हो रही है कि हमने अंडे कूकर में बॉयल किए हैं तो हमें परेशानी होगी या कुछ भी ख़राब हो जाएंगे, एक भी नहीं ख़राब हुए हैं। आप देख रहे हैं कि कितने अच्छे से हमारे अंडे बॉयल हुए हैं। तो चलिए मैं आपको एक अंडा वो कट करके भी दिखा दे रही हूँ। तो देख लीजिए आपके सामने ही कट कर रही हूँ। हमारे अंडे कितने एकदम जूम करके कि ज़रा भी आ, मतलब कि येलो पार्ट एकदम अच्छे से हो गया है, ज़रा भी कच्चे नहीं है। तो फ्रेंड अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो भी सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करिएगा। तो इंजॉय करिए आप अपने अंडे और नेक्स्ट टाइम में जब भी आप अंडे बॉयल करिएगा तो यही तरीका अपनाइए।